C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा 6 की Hindi की ध्वनि पाठ्य पुस्तक Malhaar.
पाठ दस, परीक्षा।
पृष्ठ संख्या 105।
जब Riyasat Devgad के दीवान सरदार सुजान सिंह बूढ़े हुए तो Parmatma की याद आई। जाकर महाराज से विनय की कि दीन बंधु, दास ने श्रीमान की सेवा चालीस साल तक की, अब मेरी अवस्था भी ढल गई। राजकाज संभालने की शक्ति नहीं रही। कहीं भूल चूक हो जाए तो बुढ़ापे में दाग लगे, सारी ज़िंदगी की नेकनामी मिट्टी में मिल जाए। राजा साहब अपने Anubhavsheel Nitikushal दीवान का बड़ा आदर करते थे। बहुत समझाया, लेकिन जब दीवान साहब ने न माना तो हार कर उनकी प्रार्थना स्वीकार कर ली। पर शर्त ये लगा दी कि रियासत के लिए नया दीवान आप ही को खोजना पड़ेगा।
इस पृष्ठ के निचले भाग में एक दरबार का चित्र है, जिसमें राजा अपने मंत्रियों से बात कर रहे हैं। पृष्ठ संख्या 106।
दूसरे दिन देश के प्रसिद्ध पत्रों में ये Vigyapan निकला कि देवगढ़ के लिए एक सुयोग्य दीवान की ज़रूरत है। जो सज्जन अपने को इस पद के योग्य समझें, वे वर्तमान सरकार सुजान सिंह की सेवा में उपस्थित हों। ये ज़रूरी नहीं है कि वे Graduate हों, मगर हृष्ट-पुष्ट होना आवश्यक है। मंदाग्नि के मरीज़ को यहाँ तक कष्ट उठाने की कोई ज़रूरत नहीं। एक महीने तक उम्मीदवारों के रहन-सहन, आचार विचार की देखभाल की जाएगी। विद्या का कम, परंतु कर्तव्य का अधिक विचार किया जाएगा। जो Mahashya इस परीक्षा में पूरे उतरेंगे, वे इस उच्च पद पर सुशोभित होंगे। भाग दो। इस Vigyapan ने सारे Mulk में तहलका मचा दिया। ऐसा ऊँचा पद और किसी प्रकार की कैद नहीं, केवल नसीब का खेल है। सैकड़ों आदमी अपना अपना भाग्य परखने के लिए चल खड़े हुए। देवगढ़ में नए नए और रंग बिरंगे मनुष्य दिखाई देने लगे। प्रत्येक रेलगाड़ी से उम्मीदवारों का एक मेला सा उतरता। कोई पंजाब से चला आता था, कोई मद्रास से, कोई नए फैशन का प्रेमी, कोई पुरानी सादगी पर मिटा हुआ। रंगीन इमामे, चोगे और नाना प्रकार के अंग रखे और कंटोप देवगढ़ में अपनी सज-धज दिखाने लगे। लेकिन सबसे विशेष संख्या ग्रेजुएटों की थी, क्योंकि सनद की कैद ना होने पर भी सनद से पर्दा तो ढका रहता है।
सरदार सुजान सिंह ने इन Mahanubhaavों के Aadar - Satkaar का बड़ा अच्छा प्रबंध कर दिया था। हर एक मनुष्य अपने जीवन को अपनी बुद्धि के अनुसार अच्छे रूप में दिखाने की कोशिश करता था। मिस्टर अ नौ बजे दिन तक सोया करते थे। आजकल वे बगीचे में टहलते हुए उषा का दर्शन करते थे। मिस्टर द, स और ज से उनके घरों पर नौकरों की नाक में दम था, लेकिन ये सज्जन आजकल आप और जनाब के बगैर नौकरों से बातचीत नहीं करते थे। मिस्टर ल को किताब से घृणा थी, परंतु आजकल वे बड़े-बड़े ग्रंथ देखने पढ़ने में डूबे रहते थे। जिससे बात कीजिए वो नम्रता और सदाचार का देवता बना मालूम देता था। लोग समझते थे कि एक महीने का झंझट है, किसी तरह काट लें, कहीं कार्य सिद्ध हो गया तो कौन पूछता है।
पृष्ठ संख्या 107। इस पृष्ठ के ऊपरी भाग में देवगढ़ जंक्शन का चित्र है, जिस पर रेलगाड़ी से उतरे हुए Umeedvaar ओं का चित्र है।
लेकिन मनुष्यों का वो बूढ़ा जौहरी आड़ में बैठा हुआ देख रहा था कि इन बगुलों में हंस कहाँ छिपा हुआ है। भाग तीन। एक दिन नए फैशन वालों को सूझी कि आपस में हॉकी का खेल हो जाए। ये प्रस्ताव हॉकी के मंझे हुए खिलाड़ियों ने पेश किया। ये भी तो आखिर एक विद्या है, इसे क्यों छिपा रखें? संभव है कुछ हाथों की सफाई ही काम कर जाए। चलिए, तय हो गया, फील्ड बन गई, खेल शुरू हो गया और गेंद किसी दफ्तर के अप्रेंटिस की तरह ठोकरें खाने लगी। Riyasat Devgad में ये खेल बिल्कुल निराली बात थी। पढ़े लिखे BhaleManush लोग Shatranj और ताश जैसे गंभीर खेल खेलते थे। दौड़ कूद के खेल बच्चों के खेल समझे जाते थे।
पृष्ठ संख्या 108। इस पृष्ठ के ऊपरी भाग में हॉकी के खेल का चित्र है, जिसमें विभिन्न लोग हैं।
खेल बड़े Utsaah से जारी था। धावे के लोग जब गेंद को लेकर तेजी से उड़ते तो ऐसा जान पड़ता था कि कोई लहर बढ़ती चली आती है, लेकिन दूसरी ओर के खिलाड़ी इस बढ़ती हुई लहर को इस तरह रोक लेते थे कि मानो लोहे की दीवार है। संध्या तक यही धूमधाम रही। लोग पसीने से तर हो गए। खून की गर्मी आंख और चेहरे से झलक रही थी। हाफते हाफते बेदम हो गए, लेकिन हार जीत का निर्णय न हो सका।
अंधेरा हो गया था। इस मैदान से जरा दूर हटकर एक नाला था। उस पर कोई पुल न था। पथिकों को नाले में से चलकर आना पड़ता था। खेल अभी बंद ही हुआ था और खिलाड़ी लोग बैठे दम ले रहे थे कि एक किसान अनाज से भरी हुई गाड़ी लिए हुए उस नाले में आया। लेकिन कुछ तो नाले में कीचड़ था और कुछ उसकी चढ़ाई इतनी ऊँची थी कि गाड़ी ऊपर न चढ़ सकती थी। वो कभी बैलों को ललकारता, कभी पहियों को हाथ से ढकेलता, लेकिन बोझ अधिक था और बैल कमज़ोर। गाड़ी ऊपर को न चढ़ती और चढ़ती भी तो कुछ दूर चढ़कर फिर खिसक कर नीचे पहुँच जाती। किसान बार बार ज़ोर लगाता और बार बार झुंझलाकर बैलों को मारता, लेकिन गाड़ी उभरने का नाम न लेती। बेचारा इधर उधर निराश होकर ताकता, मगर वहाँ कोई सहायक नज़र न आता। गाड़ी को अकेले छोड़कर कहीं जा भी नहीं सकता। बड़ी aapatti में फंसा हुआ था। इसी बीच में खिलाड़ी हाथों में डंडे लिए घूमते घामते उधर से निकले।
पृष्ठ संख्या 109।
किसान ने उनकी तरफ़ सहमी हुई आँखों से देखा, परंतु किसी से मदद मांगने का साहस न हुआ। खिलाड़ियों ने भी उसको देखा, मगर बंद आँखों से जिनमें Sahanubhuti न थी, उनमें स्वार्थ था, मद था, मगर उदारता और Vaatsalya का नाम भी न था। भाग चार। लेकिन उसी समूह में एक ऐसा मनुष्य था जिसके हृदय में दया थी और साहस था। आज हॉकी खेलते हुए उसके पैरों में चोट लग गई थी। लंगड़ाता हुआ धीरे धीरे चला आता था। अकस्मात उसकी निगाह गाड़ी पर पड़ी। ठिठक गया। उसे किसान की सूरत देखते ही सब बातें ज्ञात हो गई। डंडा एक किनारे रख दिया। कोट उतार डाला और किसान के पास जाकर बोला,
मैं तुम्हारी गाड़ी निकाल दूँ?
किसान ने देखा एक गठे हुए बदन का लंबा आदमी सामने खड़ा है। झुककर बोला,
हुजूर, मैं आपसे कैसे कहूँ?
युवक ने कहा,
मालूम होता है तुम यहाँ बड़ी देर से फंसे हो। अच्छा, तुम गाड़ी पर जाकर बैलों को साधो, मैं पहियों को धकेलता हूँ। अभी गाड़ी ऊपर चढ़ जाती है।
किसान गाड़ी पर जा बैठा। युवक ने पहिए को ज़ोर लगाकर उकसाया। कीचड़ बहुत ज़्यादा था। वो घुटने तक ज़मीन में गड़ गया, लेकिन हिम्मत न हारी। उसने फिर ज़ोर किया। उधर किसान ने बैलों को ललकारा। बैलों को सहारा मिला, हिम्मत बंध गई। उन्होंने कंधे झुकाकर एक बार ज़ोर किया तो गाड़ी नाले के ऊपर थी।
किसान युवक के सामने हाथ जोड़कर खड़ा हो गया। बोला,
महाराज, आपने आज मुझे उबार लिया, नहीं तो सारी रात मुझे यहाँ बैठना पड़ता।
युवक ने हंसकर कहा।
<laughs> अब मुझे कुछ इनाम देते हो?
किसान ने गंभीर भाव से कहा,
नारायण चाहेंगे तो दीवानी आपको ही मिलेगी।
युवक ने किसान की तरफ़ गौर से देखा। उसके मन में एक संदेह हुआ, क्या ये सुजान सिंह तो नहीं है? आवाज़ मिलती है, चेहरा मोहरा भी वही। किसान ने भी उसकी ओर तीव्र दृष्टि से देखा। शायद उसके दिल के संदेह को भांप गया। मुस्कुरा कर बोला,
<laughs> गहरे पानी में बैठने से ही मोती मिलता है। पृष्ठ संख्या 110। इस पृष्ठ के ऊपरी भाग में बोरियों से लदी एक बैलगाड़ी का चित्र है, जिस पर किसान बैठा है और नीचे युवक गाड़ी को धक्का दे रहा है।
भाग पाँच। Nidaan महीना पूरा हुआ। चुनाव का दिन आ पहुँचा। Umeedvaar लोग प्रातःकाल से अपनी किस्मतों का फैसला सुनने के लिए उत्सुक थे। दिन काटना पहाड़ हो गया। प्रत्येक के चेहरे पर आशा और निराशा के रंग आते थे। नहीं मालूम आज किसके नसीब जागेंगे। न जाने किस पर लक्ष्मी की कृपा दृष्टि होगी। संध्या समय राजा साहब का दरबार सजाया गया। शहर के रईस और धनाढ्य लोग, राज्य के कर्मचारी और दरबारी तथा दीवाने के उम्मीदवारों का समूह सब रंग बिरंगे सज धज बनाए दरबार में आ विराजे। उम्मीदवारों के कलेजे धड़क रहे थे। जब सरदार सुजान सिंह ने खड़े होकर कहा
मेरे दीवाने के Umeedvaar Mahashya, मैंने आप लोगों को जो कष्ट दिया है उसके लिए मुझे क्षमा कीजिए। इस पद के लिए ऐसे पुरुष की आवश्यकता थी जिसके हृदय में दया हो और साथ साथ आत्मबल। हृदय वो जो उदार हो, आत्मबल वो जो aapatti का वीरता के साथ सामना करे। और इस रियासत के सौभाग्य से हमें ऐसा पुरुष मिल गया। ऐसे गुण वाले संसार में कम हैं और जो हैं वे Kirti और मान के शिखर पर बैठे हुए हैं। उन तक हमारी पहुँच नहीं। मैं रियासत के पंडित जानकी नाथ शाह को दीवानी पाने पर बधाई देता हूँ। पृष्ठ संख्या 111।
और रईसों ने जानकीनाथ की तरफ़ देखा। Umeedvaar दल की आँखें उधर उठी, मगर उन आँखों में सत्कार था।
इन आँखों में ईर्ष्या। सरदार साहब ने फिर फरमाया।
आप लोगों को यह स्वीकार करने में कोई aapatti ना होगी कि जो पुरुष स्वयं Zakhmi होकर भी एक गरीब किसान की भरी हुई गाड़ी को दलदल से निकालकर नाले के ऊपर चढ़ा दे, उसके हृदय में साहस, आत्मबल और उदारता का वास है। ऐसा आदमी गरीबों को कभी न सताएगा। उसका Sankalp दृढ़ है, जो उसके चित्त को स्थिर रखेगा। वो चाहे धोखा खा जाए, परंतु दया और धर्म से कभी न हटेगा।
लेखक प्रेमचंद।
लेखक से परिचय। Hindi के एक महान लेखक और katha सम्राट के नाम से प्रसिद्ध प्रेमचंद का वास्तविक नाम धनपत राय था। उन्होंने समाज सुधार और राष्ट्रीय भावना से ओतप्रोत कई कहानियाँ और उपन्यास लिखे। उनकी अनेक कहानियाँ जैसे ईदगाह, बड़े भाई साहब, गुल्ली डंडा, दो बैलों की katha आदि बड़ों और बच्चों के बीच बहुत पढ़ी और सराही गई हैं।
इसी पृष्ठ के दाहिनी ओर निचले भाग में प्रेमचंद जी का चित्र है और नीचे लिखा है 1880 से 1936।
पृष्ठ संख्या 112।
पाठ से, मेरी समझ से। आइए अब हम कहानी परीक्षा के बारे में कुछ चर्चा कर लेते हैं। क, आपकी समझ से यहाँ दिए गए प्रश्नों का सटीक उत्तर कौन सा है? उसके सामने तारा बनाइए। एक, महाराज ने दीवान को ही उनका उत्तराधिकारी चुनने का कार्य उनके किस गुण के कारण सौंपा? सादगी, बल या नीति कुशलता? दो, दीवान साहब द्वारा नौकरी छोड़ने के निश्चय का क्या कारण था? Parmatma की याद, बदनामी का भय, राजकाज संभालने योग्य शक्ति न रहना, चालीस वर्ष की नौकरी पूरी हो जाना। ख, अब अपने मित्रों के साथ चर्चा कीजिए कि आपने ये उत्तर ही क्यों चुने।
शीर्षक क, आपने जो कहानी पढ़ी है इसका नाम प्रेमचंद ने परीक्षा रखा है। अपने समूह में चर्चा करके लिखिए कि उन्होंने इस कहानी का ये नाम क्यों दिया होगा। अपने उत्तर के कारण भी लिखिए। ख, यदि आपको इस कहानी को कोई अन्य नाम देना हो तो क्या नाम देंगे? आपने ये नाम क्यों सोचा, ये भी बताइए।
पंक्तियों पर चर्चा। कहानी में से चुनकर यहाँ कुछ पंक्तियाँ दी गई हैं। इन्हें ध्यान से पढ़िए और इन पर विचार कीजिए। आपको इनका क्या अर्थ समझ में आया? अपने विचार अपने समूह में साझा कीजिए और अपनी लेखन पुस्तिका में लिखिए। पृष्ठ संख्या 113। इस पद के लिए ऐसे पुरुष की आवश्यकता थी जिसके हृदय में दया हो और साथ-साथ आत्मबल। हृदय वो जो उदार हो, आत्मबल वो जो aapatti का वीरता के साथ सामना करे। ऐसे गुण वाले संसार में कम हैं और जो हैं वे Kirti और मान के शिखर पर बैठे हुए हैं। सोच विचार के लिए कहानी को एक बार फिर से पढ़िए, इनके बारे में पता लगाइए और लिखिए। क, नौकरी की चाह में आए लोगों ने नौकरी पाने के लिए कौन-कौन से प्रयत्न किए। ख, उसे किसान की सूरत देखते ही सब बातें ज्ञात हो गईं। खिलाड़ी को कौन-कौन सी बातें पता चल गईं। ग, मगर उन आँखों में सत्कार था, इन आँखों में ईर्ष्या। किनकी आँखों में सत्कार था और किनकी आँखों में ईर्ष्या थी? क्यों?
खोजबीन। कहानी में से वे वाक्य खोज कर लिखिए जिनसे पता चलता है कि क शायद युवक बूढ़े किसान की असलियत पहचान गया था। ख नौकरी के लिए आए लोग किसी तरह बस नौकरी पा लेना चाहते थे।
कहानी की रचना। लोग पसीने से तर हो गए। खून की गर्मी आँख और चेहरे से झलक रही थी। इन वाक्यों को पढ़कर आँखों के सामने थकान से चूर खिलाड़ियों का चित्र दिखाई देने लगता है। ये चित्रात्मक भाषा है। ध्यान देंगे तो इस पाठ में ऐसी और भी अनेक विशेष बातें आपको दिखाई देंगी। कहानी को एक बार ध्यान से पढ़िए। आपको इस कहानी में और कौन-कौन सी विशेष बातें दिखाई दे रही हैं, अपने समूह में मिलकर उनकी सूची बनाइए।
इस पृष्ठ के दाईं ओर के निचले भाग में हॉकी खेलते हुए कुछ युवक हैं।
पृष्ठ संख्या 114। समस्या और समाधान। इस कहानी में कुछ समस्याएँ हैं और उसके समाधान भी हैं। कहानी को एक बार फिर से पढ़कर बताइए कि क, महाराज के सामने क्या समस्या थी, उन्होंने इसका क्या समाधान खोजा। ख, दीवान के सामने क्या समस्या थी? उन्होंने इसका क्या समाधान खोजा? ग, नौकरी के लिए आए लोगों के सामने क्या समस्या थी? उन्होंने इसका क्या समाधान खोजा? मन के भाव। स्वार्थ था, मद था, मगर उदारता और Vaatsalya का नाम भी ना था। इस वाक्य में कुछ शब्दों के नीचे रेखा खिंची हुई है। ये सभी नाम हैं, लेकिन दिखाई देने वाली वस्तुओं, व्यक्तियों या जगहों के नाम नहीं हैं। ये सभी शब्द मन के भावों के नाम हैं। आप कहानी में से ऐसे ही अन्य नामों को खोजकर यहाँ दिए गए रिक्त स्थानों में लिखिए।
इस पृष्ठ के निचले भाग में एक चित्र है जिसके बीचों बीच सूर्य बना है। उसके अंदर लिखा है भावों के नाम और उसके चारों ओर रिक्त स्थान दिए गए हैं। आपको पाठ में से भावों के नाम खोजकर इन रिक्त स्थानों में भरने हैं।
पृष्ठ संख्या 115 अभिनय। कहानी में युवक और किसान की बातचीत संवादों के रूप में दी गई है। यह भी बताया गया है कि उन दोनों ने ये बातें कैसे बोली। अपने समूह के साथ मिलकर तैयारी कीजिए और कहानी के इस भाग को कक्षा में अभिनय के द्वारा प्रस्तुत कीजिए। प्रत्येक समूह से अभिनेता या अभिनेत्री कक्षा में सामने आएँगे और एक एक संवाद अभिनय के साथ बोलकर दिखाएँगे।
विपरीतार्थक शब्द, विद्या का कम परंतु कर्तव्य का अधिक विचार किया जाएगा। कम का विपरीत अर्थ देने वाला शब्द है अधिक। इसी प्रकार के कुछ विपरीतार्थक शब्द यहाँ दिए गए हैं, लेकिन वे आमने-सामने नहीं हैं। रेखाएँ खींचकर विपरीतार्थक शब्दों के सही जोड़े बनाइए। यहाँ पर दो स्तंभ हैं, स्तंभ एक और स्तंभ दो। स्तंभ एक के नीचे लिखा है एक आना, दो गुण, तीन आदर, चार स्वस्थ, पाँच कम, छह दयालु, सात योग्य, आठ हार, नौ आशा। और स्तंभ दो के नीचे लिखा है एक निर्दयी, दो निराशा, तीन जीत, चार अवगुण, पाँच अस्वस्थ, छह अधिक। सात, जाना। आठ, अयोग्य। नौ, अनादर। अब आपको स्तंभ एक में दिए गए विभिन्न शब्दों के विपरीतार्थक शब्दों को स्तंभ दो में खोजकर सही मिलान करना है।
पृष्ठ संख्या 116। कहावत, गहरे पानी में पैठने से ही मोती मिलता है। ये वाक्य एक कहावत है। इसका अर्थ है कि कोशिश करने पर ही सफलता मिलती है। ऐसी ही एक और कहावत है, जिन खोजा तिन पाइयां, गहरे पानी पैठ। अर्थात परिश्रम का फल अवश्य मिलता है। कहावतें ऐसे वाक्य होते हैं जिन्हें लोग अपनी बात को और अधिक प्रभावशाली बनाने के लिए प्रयोग करते हैं। आपके घर और पास पड़ोस में भी लोग अनेक कहावतों का उपयोग करते होंगे। यहाँ कुछ कहावतें और उनके भावार्थ दिए गए हैं। आप इन कहावतों को कहानी से जोड़कर अपनी लेखन पुस्तिका में लिखिए। एक, अधजल गगरी छलकत जाए। जिसके पास थोड़ा ज्ञान होता है वो उसका दिखावा करता है। दो, अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। समय निकल जाने के बाद पछताना व्यर्थ होता है। तीन, एक अनार सौ बीमार। कोई ऐसी एक चीज जिसको चाहने वाले अनेक हों। चार, जो गरजते हैं वे बरसते नहीं हैं। जो अधिक बढ़ चढ़कर बोलते हैं वे काम नहीं करते हैं। और पांच, जहां चाह वहां राह। जब किसी काम को करने की इच्छा होती है तो उसका साधन भी मिल जाता है। संकेत, Vigyapan में तो एक नौकरी की बात कही गई थी, लेकिन Umeedvaar आ गए हजारों। इसे कहते हैं एक अनार सौ बीमार।
पाठ से आगे। अनुमान या कल्पना से। क। दूसरे दिन देश के प्रसिद्ध पत्रों में ये Vigyapan निकला। देश के प्रसिद्ध पत्रों में नौकरी का Vigyapan किसने निकलवाया होगा? आपको ऐसा क्यों लगता है? ख। इस Vigyapan ने सारे Mulk में तहलका मचा दिया। Vigyapan ने पूरे देश में तहलका क्यों मचा दिया होगा?
पृष्ठ संख्या 117। Vigyapan. दूसरे दिन देश के प्रसिद्ध पत्रों में यह Vigyapan निकला कि देवगढ़ के लिए एक सुयोग्य दीवान की जरूरत है। क, कहानी में इस Vigyapan की सामग्री को पढ़िए। इसके बाद अपने समूह में मिलकर इस Vigyapan को अपनी कल्पना का उपयोग करते हुए बनाइए।
संकेत, Vigyapan बनाने के लिए आप एक चौकोर कागज़ पर हाशिया बनाइए। इसके बाद इस हाशिए के भीतर के खाली स्थान पर सुंदर लिखाई, चित्रों, रंगों आदि की सहायता से सभी आवश्यक जानकारी लिख दीजिए। आप बिना रंगों या चित्रों के भी Vigyapan बना सकते हैं। ख, आपने भी अपने आसपास दीवारों पर, समाचार पत्रों में या पत्रिकाओं में, मोबाइल फ़ोन या दूरदर्शन पर अनेक Vigyapan देखे होंगे। अपने किसी मनपसंद Vigyapan को याद कीजिए। आपको वो अच्छा क्यों लगता है? सोचकर अपने समूह में बताइए। अपने समूह के बिंदुओं को लिख लीजिए। ग, विज्ञापनों से लाभ होते हैं, हानि होती है या दोनों? अपने समूह में चर्चा कीजिए और चर्चा के बिंदु लिखकर कक्षा में साझा कीजिए।
आगे की कहानी। परीक्षा कहानी जहाँ समाप्त होती है, उसके आगे क्या हुआ होगा? आगे की कहानी अपनी कल्पना से बनाइए।
आपकी बात। क, यदि कहानी में दीवान साहब के स्थान पर आप होते तो योग्य व्यक्ति को कैसे चुनते? ख, यदि आपको कक्षा का मॉनिटर चुनने के लिए कहा जाए तो आप उसे कैसे चुनेंगे? उसमें किन किन गुणों को देखेंगे? गुणों की परख के लिए क्या-क्या करेंगे? पृष्ठ संख्या 118।
नया पुराना। कोई नए फैशन का प्रेमी, कोई पुरानी सादगी पर मिटा हुआ। हमारे आसपास अनेक वस्तुएँ ऐसी हैं जिन्हें लोग नया फैशन या पुराना चलन कहकर दो भागों में बांट देते हैं। जो वस्तु आपके माता-पिता या दादा-दादी के लिए नई हो, हो सकता है वो आपके लिए पुरानी हो, या जो उनके लिए पुरानी हो, वो आपके लिए नई हो। अपने परिवार या परिजनों से चर्चा करके यहाँ दी गई तालिका को पूरा कीजिए। इस पृष्ठ पर चार स्तंभ हैं, जिनके शीर्षक हैं मेरे लिए नई वस्तुएँ, मेरे लिए पुरानी वस्तुएँ, परिवार के बड़ों के लिए नई वस्तुएँ, परिवार के बड़ों के लिए पुरानी वस्तुएँ। शीर्षक के हिसाब से इनके नीचे उपयुक्त वस्तुओं के नाम लिखिए। वाद विवाद, आपस में हॉकी का खेल हो जाए, ये भी तो आखिर एक विद्या है। क्या हॉकी जैसा खेल भी विद्या है? इसे आयोजित करने के लिए कुछ सुझाव यहाँ दिए गए हैं। कक्षा में पहले कुछ समूह बनाएँ, फिर पर्ची निकालकर निर्धारित कर लीजिए कि कौन समूह पक्ष में बोलेंगे, कौन विपक्ष में।
आधे समूह इसके पक्ष में तर्क दीजिए, आधे समूह इसके विपक्ष में। सभी समूहों को बोलने के लिए पांच-पांच मिनट का समय दिया जाएगा। ध्यान रखें कि प्रत्येक समूह का प्रत्येक सदस्य चर्चा करने, तर्क देने आदि कार्यों में भाग अवश्य ले।
पृष्ठ संख्या 119।
अच्छाई और दिखावा। हर एक मनुष्य अपने जीवन को अपनी बुद्धि के अनुसार अच्छे रूप में दिखाने की कोशिश करता था। अपने समूह में इन पर चर्चा कीजिए और चर्चा के बिंदु अपनी लेखन पुस्तिका में लिख लीजिए। क। हर व्यक्ति अपनी बुद्धि के अनुसार स्वयं को अच्छा दिखाने की कोशिश करता है। स्वयं को अच्छा दिखाने के लिए लोग क्या-क्या करते हैं? संकेत, मेहनत करना, कसरत करना, साफ सुथरे रहना आदि। ख। क्या स्वयं को अच्छा दिखाने में और स्वयं के अच्छा होने में कोई अंतर है? कैसे? परिधान तरह-तरह के। कोट उतार डाला। कोट एक परिधान का नाम है। कुछ अन्य परिधानों के नाम और चित्र यहाँ दिए गए हैं। परिधानों के नामों को इनके सही चित्र के साथ मिलाइए। इन्हें आपके घर में क्या कहते हैं, लिखिए। इस पृष्ठ पर निचले भाग में तीन स्तंभ हैं, जिनके शीर्षक हैं चित्र, नाम और तीसरे स्तंभ का शीर्षक है और क्या कहते हैं। पहले स्तंभ के नीचे तीन परिधानों के चित्र हैं, जिनके नाम हैं दुपट्टा, गमछा और लहंगा। अब आपको बताना है कि आप इन्हें अपने घर में और क्या कहते हैं। रिक्त स्थान भरिए।
पृष्ठ संख्या 120।
इस पृष्ठ पर ऊपरी भाग में तीन स्तंभ हैं, जिनके शीर्षक हैं चित्र, नाम और तीसरे स्तंभ का शीर्षक है और क्या कहते हैं। पहले स्तंभ चित्र के नीचे चार विभिन्न चित्र हैं परिधानों के, जिनके नाम हैं फिरन, धोती, अचकन और पगड़ी। आपको बताना है कि इन्हें आपके घर में और क्या-क्या कहते हैं। रिक्त स्थान भरिए।
आपकी परीक्षाएँ। हम सभी अपने जीवन में अनेक प्रकार की परीक्षाएँ लेते और देते हैं। आप अपने अनुभवों के आधार पर कुछ परीक्षाओं के उदाहरण बताइए। ये भी बताइए कि किसने, कब, कैसे और क्यों वो परीक्षा ली। संकेत, जैसे किसी को विश्वास दिलाने के लिए उसके सामने साइकिल चलाकर दिखाना, स्कूल या घर पर कोई परीक्षा देना, किसी को किसी काम की चुनौती देना आदि। आज की पहेली। आज आपकी एक रोचक परीक्षा है। यहाँ दिए गए चित्र एक जैसे हैं या भिन्न, इन चित्रों में कुछ अंतर है। देखते हैं आप कितने अंतर कितनी जल्दी खोज पाते हैं।
पृष्ठ संख्या 121।
इस पृष्ठ के ऊपरी भाग में दो विभिन्न चित्र हैं जो दिखने में एक जैसे लगते हैं। इन चित्रों में ज़ीब्रा क्रॉसिंग है, जिसके ऊपर से एक फल वाला, एक बूढ़ी महिला, एक छोटी बच्ची का हाथ पकड़े सड़क पार कर रहे हैं। आपको इन मिलते-जुलते चित्रों में अंतर ढूंढकर बताने हैं। झरोखे से। पाठ में दिए गए क्यूआर कोड के माध्यम से आप एक और कहानी पढ़ेंगे। इस कहानी में भी कोई किसी की परीक्षा ले रहा है। ये कहानी हमारे देश के बहुत होनहार बालक और उसके गुरु चाणक्य के बारे में है। इसे हिंदी के प्रसिद्ध लेखक जयशंकर प्रसाद ने लिखा है। खोजबीन के लिए पुस्तक में दिए गए क्यूआर कोड की सहायता से आप प्रेमचंद के बारे में और जान समझ सकते हैं। साथ ही उनकी अन्य कहानियों का आनंद भी उठा सकते हैं, जैसे ईदगाह, नादान दोस्त, दो बैलों की katha.
अभी आप सुन रहे थे कक्षा 6 की हिंदी की ध्वनि पाठ्यपुस्तक Malhaar. वाचन स्वर प्रवीण शर्मा और ममता मलकानी, ध्वन्यांकन मंजू कुमारी, निर्माण सहयोग कुसुमलता और चेतना शर्मा, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.